कि यहां सोश्य रोजी क्लास 12 के लिए function of marriage पढ़ने वाले हैं विवा एक संस्था है समाजिक संस्था है और उसके क्या का रहे हैं तो सबसे बहुत सेटिस्वैक्शन ऑफ सेक्स मैरेज के तुरू दो इंडिविजन जो है husband and wife वो फिजिकल सेटिस्वैक्शन ले सकते हैं फिजिकल प्रेजर ले सकते हैं एक सोशली अप्रूव्ट मैनर में प्रोक्रियेशन और नर्शरिंग ऑफ चिल्डर्न मैरेज कुंस्थ फॉल्विंग फंक्शन बिसिकली संतानों पत विजिकल विजिकल अफिन नंगेशन के तहट एक अच्छे सिटिजन के रूप में डवलब किया जाएं अपको भागज़दारी हो एक भावनात्मक शपोर्ट मिले ग्रूम् परिवार के साथ जुड करके जो पारिवारिक दायत्प है उनका निर्वाहन करते हैं अब हम पढ़ेंगे टाइपस ऑफ मैरेज मेनिंग अफ मैरेज मैरेज इन इंस्ट्यूशन विच एम सटिस्वाइं फिजिकल साइकोलोजिकल सुशल और एकोनोमिकल नीट अफ मैं और वोमन वाई कैसी संस्ता है जिसके ताहत आपके शारिक मांसिक सामाजिक और जो आर्थिक आउशक्ता है है उनके लिए उनके कंटेक्स में इंटरडिपेंडेंडेंस बढ़ता है आप जुड़ पाते हैं टाइप संटम्स ऑफ मैरेज मेनिंग में भी क्लासिफाइड अकॉर्डिंग तो नंबर अफ मेट्स अस वेल अकॉर्डिंग तो टाइप जो इस पर नंबर अफ में पर वाइड चैनल पर अपर जो झुड़ पोरुज ए नारी किसी एक पूरुज ए नारी से जिव अंदर विवा के बंदन में बंदन में पॉलिगमी में क्या है, it is the form of marriage of man and woman permitted to marry more than one woman or man at a time and live with all the wives and husbands at the same time. पॉलिगमी में भी फॉर्दर सब डिवाइब इंटो टू टाइप से अंडर, पॉलिगमी is that form of marriage in which a man is married to more than one woman, एक साथ एक से ज्यादा विवाह किये हैं, एक से ज्यादा इस्तिमों के साथ रह रह रहा है, और पॉलिएंट्री जह हो क्या है, एंड्रॉस का मतलब होता है मेल, गैमियों का मतलब होता है फिमेल, तो पॉलिएंट्री की मतलब एक औरत के कई सारे पति होंगे, पॉलिगमी मतलब एक मर्द के कई सारी पत्निया होंगे, बहु पत्नी पर था या बहु पती पर था, ऐसे समझ जो, पॉलिएंट्री is that form of marriage in which a woman is married to more than one man, फ्रेटर्नल पॉल In some tribes, a woman married man who are brothers, non-feternal polyandry में क्या है, कि वो शादी तो किये कैसे और वो जिन से साधी किये हों आपसमें उनका भाई वाला हिसाब नहीं है, in case the husband of a wife is not brother, it is called non-feternal polyandry, objective of Hindu marriage, Hindu marriage के बारे मात करते है, तो marriage एक संसकार है, in Hindu society marriage is a religious duty, it is an important संसकार, बहुत सारे से कर्म है, है, बहुत सारे से अनुस्ठान है, विवाहित दंपति, विवाहित यूगिल ही सामिल हो सकते हैं, राइट अटेस्ट वर मेरेट मैं, ट्रडिशन हिंदू सुसाइटी, only a married man gets the right participate fully in all social and religious activities, along which is why विवा करने से ही अधिकार आता है, कि आप हर धार्मिक और सामाजिक कामों में पूरा-पूरा सभागिता कर सकते हो, Muslim marriage nation and distinction from Hindu marriage, Muslim marriage कैसा है, तो Muslim marriage or nikah is a civil contract between man and movement for a following purpose, Muslim विवाज वो अलग में से देखता है कि साब जन्मों का पंधन वाला नहीं है, साब किताब, यह यहाँ पर हैसे देखता है कि एक civil contract, जो कि क्या करता है, लिगलाइस करता है, फिजिकल relationship को, or procreation of children, Muslim marriage is a contract or agreement, it can be broken at the will of husband or wife, और यह जो है, चुकि यह contract है, तो contract को तो भाई समात किया जा सकता है, और contract के दो पार्टी है, husband or wife है, तो दोनों में से किसी एक पार्टी से, या दोनों में से, दोनों ही पार्टी किसा हमनती से, marriage meaning and definition, meaning of marriage, marriage is an institution which aims at satisfying psychological, social, cultural, economic need of women and man, चुकि में परे इसका चुका हूँ, definitions, marriage can be defined as an institution for admitting men and women into family life, legitimation of spring and establishing other rights and obligation of husband, wife and children, main aim, regulation of sexual activity, regulation of sexual activities through a stable relationship is the primary aim of marriage, the significance of marriage or marriage ceremony, society approved the relationship between a man and woman generally in a civil or religious ceremony, rules of spouse selection, city of rules, every society lays down certain rules to govern the martial alliance among its members, prohibitive rules, rules are those rules which put a restriction on the selection of mate, पहला क्या है, an incest taboo, incest sexual or martial relation between two people as under, who are related to each other by blood ties, जो blood ties से चुड़े हुए है, भाई पहन है, ऐसा है, वो बलाउं तो सेम नुक्लियर फैमिली, सेम नुक्लियर फैमिली का है, जो अपर कास्ट वाला कास्ट वाले से मेरी कर सकता है, इंडोगेमी में क्या होगा, ओन ग्रूप में ही होगा, एक्जोगेमी में क्या होगा, कि एक सर्टन ग्रूप है उसके बाहर, जैसे गुतर वाला बात मैंने बताया आपको, हैपोगेमी, it is a marriage in which boy from lower caste can marriage with a girl of upper caste, lower caste का वाला है, वो upper caste के किसी लड़की से शादी कर रहा है, perspective and provincial rules, क्या है, a parallel cousin marriage, it is a marriage between the children of either two brothers and sister, cross cousin marriage, it is a marriage of a daughter of the following, his maternal uncle daughter, mother's brother, daughter, यह साउथ इंडिया में होता है कि लड़की जो अपने मामा से शादी कर लेती है, पैटर्नल आंट्स डॉटर, फादर सिस्टर्स डॉटर, यह हैं कहीं कहीं पर, लेवरेट इस दे कस्टम इन विच विडोर मैरीज हर हस्बेंट ब्रदर के कोई विद्वा है, तो वो जो है, वो अपने पती के भाई से शादी कर ले रही है, शरोगेट, शरोरेट, इस अ कस्टम, इन विच विडोर मैरीज, दाइंग सिस्टर ऑफ इश्टिस वाइफ, ट्रदिशनल फिर्म क्या है, डिजाइड फॉर्म, ब्रह्मा ब्रह्मा मैरेज, फाधर गिफ्टार टोलडनेड मैड विट गोड़ रेक्टर आठ विवा के प्रकार बताए गए हैं ऑसमें ब्रह्मा बिवा उसमें क्या है कि फाधर जो वो स्रीयों के वर ढूंता है और अपनी बच्छी का हफ इसके हाथ में देता है बेरें अ द गुरुम प्रिजेंट सम गिफ लाइक पेर अफ काव और बुल्स तो फादर अफ प्राइड बिफर मैरेज प्रिजापति मैरेज फादर गिफ्स दोटर तो अमन अफर प्रॉपर निगोशिएं निगोशिएं इस परेंट्स उसके माता पिदा से बात करके अंडिजारेबल फ पाइस जो है वो दुला दे रहा है याट इस थैंक यू